आदिशक्ती का तीसरा सुरूप हैं माचंद्रघंटा तपस्वनी रूप में मापार्वती की तपस्या सफल हुई अपनी अर्धांगिनी बनाने के लिए साक्षात महादेव खुद साधू का वेजधर कर मापार्वती के पास पहुँचे लेकिन ब्रह्मचारणी के सामने उनका स्वांग काम ना आया सम्यासी रूप में मापार्वती ने भोले नाथ को पहचान लिया फिर क्या था मापार्वती ने अपना तपस्यूनी वेश्त्याक कर बन गई महादेव की दुलहनए चंद्रगंटा रूप में मापार्वती से विवाह करने हिमाले राज के घर पहुँच गई भोले नात की बाराण फिर क्या था गाजे बाजे के साथ हुआ महामाया और महादेव का महामिलर कहते हैं मापार्वती अराध्ना से भक्तों का ये लोग ही नहीं पर लोग भी सुधर जाता है मापार्वती अरश कर देती हैं अपने भक्तों को सतबुद्धी प्रडान करती है हाथ में त्रिशूल गरवा अरि सोनवा के हार रुपवा मनवा मोहत बाद तबाडि मैया शेर पासवार रुपवा मनवा मोहत बाद हाथ में त्रिशूल गरवा सोनवा के हार रुपवा मनवा मोहत बाद हाथ में त्रिशूल गरवा सोनवा के हार रुपवा मनवा मोहत बाद हाथ में त्रिशूल गरवा रुपवा मनवा मोहत बाद हाथ मैं के नाद झाल झाल